नमस्कार दोस्तो आप सभी का फिर से स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तो अगर आप कुछ छोटे-छोटे उपाय करके सचमुच अपनी जिन्दगी में तरक्की प्राप्त करना चाते हैं धन दोलत प्राप्त करना चाते हैं घर में सुक समर्दी और एश्वर्य का माहुल चाते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो को लाइक करके शेयर अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में एक बार लिख दे जये बजरंग बली क्योंकि दोस्तो हम आपके लिए हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबर्दस टॉपिक जिनसे आप अपने जीवन में काम्याबी प्राप्त कर सकते हैं और जी सकते हैं एक काम्याब जीवन आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताएंगे जिनने अगर आप गाय को खिला देते हैं तो आप जिंदगी पर गरीब और जर्जरता का सामना करना पड़ेगा आपको यदि आप गाय को इन में से कोई भी चीज खिलाते हैं तो आप घर में हर तरा की प्रगति के लिए वे समर्दी के लिए प्रति दिन पूजा पाट की जाती है धर्म गरंतों वे सास्त्रों में बहुत से छोटे-छोटे उपाय बताएं जिनका बहुत बड़ा महत्व है यदि इनका सही तरीके से पालन किया जाए तो व्यक्ति की जिंदिकी बदलते देर नहीं लगती आपकी गरीबी और दर्जता आपके गले पड़ जाती है और लक्षमी आपका साथ छोड़ देती है दोस्तो वैसे तो हिंदु धर्म में मानता है कि गाव माता की जितनी सेवा की जाए उतना ही कम है अगर गाए की सेवा निश्वारत भाव से की जाए तो घर में लक्षमी का वास हो जाता है सनात्म धर्म में गाव माता को बहुती पूजनी बताया गया है कहा जाता है कि गव माता को कुछ ना कुछ खिलाते रहने से आपके घर में हमेशा ही स्कारतमक वातावरन मना रहता है, लक्षमी जी का हमेशा ही वास रहता है, जिस घर में गव माता की सेवा निश्वार्त बाव से की जाती है, उस घर में हमेशा ही लक्षमी विद्धमान रह पालना संभव नहीं है, वहाँ पर भी व्यक्ति समय समय पर रोटी गाय को अवश्य खिलाते हैं, तो ऐसे में वह कौन सी तीन चीजे हैं, जिनने अगर आप गाय को खिलाते हैं, तो आप भूलवा सी सही, लेकिन अपने लिए गरीबी और दर्दिता का रास्ता खोल देते हैं यह जानने के लिए आप इस वीडियो को अंच तक देखते रहें, और सभी वीडियों को अच्छी परकार से जान लें, और कमेंट बॉक्स में जैबजरंग बली आवश्य लिखें, वीडियो ची लगें तो इसे लाइक करें, और कमेंट बॉक्स में जैबजरंग बली लिख करके इसे एक बार शेयर अवश्य कर दें क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए लाते रहते हैं ऐसे जबर्दस वीडियो जिनसे आप अपने जिन्दिकी को ही बतल सकते हैं इसलिए आप इस चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य करें तो अब जानते हैं वह कौन सी तीन चीजे हैं जिने अगर आप गाय को खिलाते हैं तो आपके लिए जीवन में रुकावट पैदा हो जाती है हिंदु धर्म की मानताओं के नुसार गव माता में 33 कोटी देवी देवता यानि कि सभी परकार के देवी देवताओं का बास होत है कि हर दिन की पहली रोटी गव माता को खिलाने से आपके ऊपर सभी देवी देवताओं की पूर्ण करपापराब्त होती है वहीं अगर आप गुरुवार के दिन गव माता को रोटी खिलाते हैं तो उसमकर आप एक चुटकी हल्दी मिलाकर खिलाते हैं तो आपको धन धान और शुक एश्वरे की जिन्दगी जीने से कोई भी नहीं रोख सकता है रोटी पर थोड़ा सा गुड़ रखकर खिला देने से मानसिक रूप से परेशानियों का भी अंत हो जाता है और सभी दुष्ट ग्रहे खुद बाखुद सांत हो जाते हैं यदि आपकी कुंडली में ब खुद बाखुद सांत हो जाएंगे और आपकी कुंडली में आपको शुब और शुब परिणाम देने लगेंगे अगर आपको लगता है कि बहुत समय से आपकी जिन्दगी में कुछ भी शुब नहीं हो रहा है तो आप गव माता को रोटी खिलाएं उनका मस्तक को छूकर अपनी मनोकामना कहें आपके जीवन के सभी मनोकामना इस खुद बस खुद पूरी हो जाएंगे यह सभी चीजे तो हर कोई व्यक्ती जानता है यह सभी जानते हैं कि गव माता को क्या खिलाना चाहिए लेकिन आज की वीडियो में हम आपको वे तीन चीजों के बारें बतान गव माता को रोटी खिलाने चाहिए यह सभी जानते हैं लेकिन यह आपको कोई भी नहीं बताता है कि गव माता को कभी भी बासी रोटी नहीं खिलाने चाहिए कभी कभी आप एक दिन पहले की बनी हुई रोटी को अगले दिन गव माता को खिला देते हैं शीरे सब्दों मे यह गव माता का अफमान होता है ऐसा भी कभी होता है कि जब आप गव माता को खिलाने के लिए रोटी बनाते है और आपको उस दिन गव माता नहीं मिलती है तो आप उसको अगले दिन खिला देते हैं तो यह गव माता का अफमान होता है ऐसा आप बिल्कुल भी ना करे। फड़ी गली चीजें, खराब चीजें कभी भी गाय को नहीं खिलाने चाहिए, क्योंकि इससे आपके घर में परेशानियां उत्पन होती हैं, अगर आपकी भी ऐसी ही आदत है, तो आप अपनी आदत को तुरंत बदल दीजिए, क्योंकि इस अगर पीपल का पत्ता खिलाएंगे, तो आपको पुन्य फल की प्राप्ती होगी, लेकर ये गलत है, क्योंकि आप कभी भी पीपल के पत्ते को खुद अपने हातों से तोड़ कर खिलाएंगे, तो आपको कभी भी पुन्य फल की प्राप्ती नहीं होगी, गाय स्वेम हीं कर तोड़ के खाती है, तो वो कोई बात नहीं, लेकिन आप अगर तोड़ के खिलाएंगे, तो यह सुब फलों की प्राप्ती नहीं होती है, वहीं आप हरी चारे में हरी घास आदी खिलाते हैं, तो वहीं बहुत अच्छा फल होगा, कभी-कभी जब हम सबजियां आदी बजार स खा लेगी, लेकिन हमें भी इन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कि हम गव माता को कैसी चीजों का सेवन करवा रहे हैं, अगर आपके पास और कोई विकल्प नहीं है, तो आप सड़ी गली या खराब चीजों के साथ में कुछ अच्छी चीजों का भी सेवन गव माता को अ अनाज अगले दिन आपको बासी करके गव माता को बिलकुल भी नहीं खिलाना है, दूसरा अगर आप चारा या खाने की वस्तुवन ने देते हैं, जो कि सड़ी गली है, वे आप बिलकुल भी ना दें, और अगर किसी कारण से खिलानी पड़े, तो आप उसके साथ कुछ अ इत्याग कर देती है, तो दोस्तों आज की वीडियो में केवल इतना ही, कल फिर आप से मुलाकात होगी, एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिद्दे में जाते धन्यवाद, कमेंट बॉक्स में लिखना न भूले, जये बजरंग बली!